अस्सलाम वालेकुम and a very warm welcome to my channel. आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं m-file के side effects को और हम उसको कैसे ओवरकम कर सकते हैं उसके ऊपर बात करेंगे। लास्ट वीडियो में मैंने आप लोगों के साथ कुछ क्वेश्चंस को शेयर किया था, जिनमें से फर्स्ट टू क्वेश्चन के ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है, आप वहाँ से देख सकते हैं। सो, आज के हमारे जो टारगेटेड टॉपिक्स हैं वो side effects हैं m-file के और हम उसको कैसे ओवरकम कर सकते हैं। बाकी जो रिमेनिंग क्वेश्चन हैं इन फ्यूचर मैं उसके ऊपर वीडियो अपलोड कर दूंगी। इसके अलावा अगर आपका m-file से रिगार्डिंग कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं वो भी आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगी। सो, आज मूव करते हैं अपने टॉपिक की तरफ। सो side effects क्या होते हैं m-file के? m-file के हमारे पास सिर्फ एक ही साइड इफेक्ट मौजूद है, वो ये है कि अगर आपके पास एक कोड लिखा हुआ है और आप उस कोड को रन करते हैं, जब आप उस कोड को रन करते हैं तो आपका उस कोड का सारा डेटा जो है वो हिस्ट्री में सेव हो जाता है। ठीक है, अगर तो आप कोड को एक ही दफ़ा रन करना चाहते हैं फिर तो कोई इशू नहीं है, फाइन है। लेकिन अगर आप एक ही कोड की वेरिएबल की वैल्यूज़ को बार बार चेंज करके उसको मल्टीपल टाइम रन्स करना चाहते हैं तो फिर आपके पास जो है स्क्रिप्ट फाइल की एग्जीक्यूशन इफेक्ट होती है। रीज़न क्या है? क्योंकि जब आप एक दफ़ा कोड को रन कर चुके हैं उसका डेटा सब कुछ हिस्ट्री में सेव हो चुका है। जब आप वेरिएबल की वैल्यू को चेंज करके उसको दोबारा से रन करेंगे तो वो कभी भी आपकी न्यू वैल्यू को नहीं पिक करेगा, because ऑलरेडी आपका जो वेरिएबल है वो ओवर रिटर्न हो रहा है। मतलब a is equals to five आपने पहले रख के उसको रन किया और next time a is equals to seven रख के आप रन करना चाह रहे हो तो वो कभी भी next time a is equals to seven नहीं पिक करेगा, बल्कि a is equals to five को ही पिक करेगा। सो इससे आपकी जो स्क्रिप्ट फाइल की एग्जीक्यूशन होती है वो बहुत बुरी तरह से इफेक्ट होती है और आपको कभी भी एक्यूरेट आंसर्स नहीं देती। तो ये एक बहुत बेसिक सा साइड इफेक्ट है m-file का, जो कि मोस्टली लोगों को पता नहीं होता और वो रन करते रहते हैं करते रहते हैं और फिर बाद में पता चलता है कि हमारे आंसर्स में तो बहुत ज़्यादा वेरिएशंस आ रही हैं और ऐसा क्यों है। तो वो बेसिक वजह ही यही होती है कि जब आप एक कोड को मल्टीपल टाइम रन करते हैं तो वो कभी भी जो है आपके न्यू एंटर्ड वेरिएबल्स को नहीं पिक करता, बल्कि जो एक दफ़ा हिस्ट्री में सेव हो चुका है फर्स्ट टाइम वही करेगा। सो, इसका साइड इफेक्ट को ओवरकम करने का एक बहुत ही सिंपल सा रूल है, बहुत ही ईजी है। सो, इसके लिए आपको करना यह है कि जब भी आपने कोड लिखना है तो कोड लिखने से पहले आपने तीन कमांड्स को लाजमी यूज़ करना है हर कोड से पहले। ठीक है, उसमें पहली कमांड आपके पास सी एल सी है जो कि आपके पास जो है कमांड विंडो को क्लियर करती है। उसके बाद आपके पास क्लियर ऑल की कमांड है जो कि आपके पास हिस्ट्री को क्लियर करती है। और उसके बाद आपके पास क्लोज ऑल की कमांड है जो कि आपके पास जितने भी विंडोज़ ओपन होती हैं, या ग्राफ ओपन है या कोई और MATLAB की विंडो ओपन है, उसको जो है वो कैंसिल कर देती है, यानी बंद कर देती है कोड रन करने से पहले। सो, अगर आप क्लोज ऑल की कमांड नहीं भी यूज़ करना चाहते तो फाइन है, लेकिन सी एल सी और क्लियर ऑल की कमांड लाजमी यूज़ करनी है अगर आप एक कोड को मल्टीपल टाइम्स रन करना चाहते हैं तो।
और उसकी वेरिएबल्स को चेंज करना चाहते हैं। उसका फ़ायदा ये होता है कि जब भी आप कोड को जब जब भी रन करेंगे वो तब तब ही आपका पहले हिस्ट्री और आपकी विंडो को क्लियर कर देगा, उसके बाद वो आपके कोड को रन करके आपको आंसर देगा और इससे कभी भी आपकी जो आंसर सॉरी एग्जीक्यूशन है स्क्रिप्ट फाइल की वो कभी भी इफेक्ट नहीं होगी। सो, ये आपने मस्ट एंटर करना है, चाहे जो भी हो जाए, जो भी कोड आप लिख रहे हैं उससे पहले आपने सी एल सी और क्लियर ऑल को लाजमी यूज़ करना है। सो, आज के लिए इतना ही था। नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगी कि हम m-file को कैसे क्रिएट करते हैं और हम उसको सेव कैसे करते हैं। So thank you very much for watching. Don't forget to subscribe my channel. Take care of yourself and अल्लाह हाफिज़।